हेलो फ्रेंड्स, मारी चेनल होमी फूट्स मा आप सवनु श्वागत छे आजे आपने राजस्थानी स्टाइल थी आखी डुंगडीनु शाक बनावानी रेसिपी जोसु तेना माटे शव प्रथम एक मिक्सर जाननी अंदर बे थी त्रण डुंगडीना टुकडा त्रण थी चाल लिल्ला मर्चाना टुकडा, एक थी बे लाल मर्चाना टुकडा, थोड़ा आधुना टुकडा अने थोडी लसन नी कड़ी उमेरी अने तेनी पेस्ट बनावी लैसु आ पेस्ट नी अंदल लाल मर्चु उमेरवा थी, तेनो कलर लाल आवे छे, ते उपरांद टेस्ट मा पण खुब सारो आवे छे लाल मर्चु तमें इच्छो तो तेने स्कीप पण करी शको छो त्यार बाद आपने 4-5 टमेटाले तेनी पन पेस्ट बनावी लेवानी छे आपने आशाक माँचे नानी साइजनी डुंगडी आवे छे, ते लेवानी छे अने तेमा अथी उपर नी छाल दूर करी देवानी छे, अने आ रीते तेमा वच्चे क्रोस मा जेका पाडवाना छे जेथी तडवामा शरड त्यार रहे, त्यार बाद एक कड़ाईनी अंदर तेल गरम करवामू की सू तेल गरम थेई छाई, एटले तेमा सुका गरम मसाला जेवाके तमाल पत्र, लाल सुकुमर्चु, बादिया, तज, लविंग, तिखा, उमेरी, अने तेने सातड़ी लेई सू त्यार बाद तेमा आखी डुंगडी उमेरी सू, अने तेने तड़ी लेई शू आपडे आ डुंगडी ने मिडियम फ्लेम पर तड़वानी छे, डुंगडी गोल्डल ब्राउन कलरनी थाई, त्यां सुधी आपणे तेने तेमा तड़वानी छे उमेरी तड़ा शे, एटले तेना उपरना पड छुटा थता जसे, त्यार बाद आपणे तेमा थोड़ा काजुना टुकडा, अने थोड़ी आखा लसन्नी कड़ी उमेरी, तेने पण तड़ी लेई सू त्यार बाद जो तेलनु प्रमाण वधारे होई, तो तमे वधारानु तेल काड़ी पण शको छो त्यार बाद आपणे तेमा थोड़ी हींग, थोड़ू आखु जीरू, अने थोड़ी हरदर उमेरी सू, अने तेने मिक्स करी देईशू त्यार बाद आपणे तेमा दुमडी नी जे पेस्ट बनावी हती, ते पेस्ट ने उमेरी देईशू पेस्ट उमेरी तेने सारी रीते पाकवा देशू पेस्ट पाकी जाई, त्यार बाद आपणे तेमा टमेटानी प्यूरी उमेरी सू, अने तेने पन हलावी ने तेने पाकवा देशू आ टमेटानी प्यूरी ने आपणे तेल छुट्टू पड त्या सुधी पाकवा देवानी छे आ ग्रेवी जेम वधारे पाकसे तेम तेनो टेस्ट कुब सारो आवे छे त्यार बाद टेस्ट बेलन्स करवा मटे आपणे तेमा थोडो गोडु मेरीसु औने तेने हलावी ने मिक्स करी दैसु ग्रेवी पाकी छै त्यार बाद तेमा थोडा मांडवीना दाणानो भुको अने स्वाद अनुसार नमक एड करिसु अने तेने पण हलावीने मिक्स करी दैशु आ समय दर मियान आपने शाकने हलावतु रेवु खुबज जरुरी छे त्यार बाद तेमा थोडा पनीरना टुकडा अथवातो तमे क्रश करीने पण पनीरने तेमा उमेरी शको छो अने तेने हलावीने मिक्स करी दैशु त्यार बात तेमा दिखानी भूकी, धाणा जीरू, लालसुकामर्चा नो पावडर, गरम मसालो उमेरी अन्य तेने हलावीने मिक्स करी देशू ત્યારબા તેમા થોળો લિંબુનો રસ એડ કરીસું અને તેને પણ હલાવીને મિકસ કરી દઈસું સાક આપણું પાકિજ જઈ તેયાર બા તેમા એક ક્યૂબ ચીજ ની લઈ તેને ખમણી અને તેને પણ ઉમેરવાની છે ચીજ ઉમેરી તેને સારી રીતે હલાવી ને મિક્સ કરી દઈશું તો આપણું આ ડુંગડીનું શાક સારુ કરવા માટે તેયાર થઈ ચુક્યું છે હવે આપણે આ ડુંગડીના શાકને એક વાટકા માલઈ અને તેની ધાણા ભાજી અને તેને મકાઈના રોટલા અને અડદના પાપળ સાથે સારુ કરીશું આસાક મકાઈના રોટલા સાથે ખુબ જ સારુ કરી લો થીંક યો